हेई हलो व्रिवान और वेलकम बैक तो मैं चानल नेम लर्निंग तू लर्न येस एम अधिति विनोद आरिया और वी वेर डिस्कसिंग कापिटल बजेटिंग तो लास्ट क्लास अगर आपने मेरी देखी हो तो हम कापिटल बजेटिंग डिसकस कर रहे थे और आज हम उसके बा प्लाटफॉर्म जहां से आप वेरियस कॉंपेटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं विद दे इस अफ यह होम राइड तो दू चेक बाट अनकाडमी फ्रम यॉर अप स्टोर अगे और आपको कुछ क्रिएटिव कंटेंट देखना है तो राइड इस बॉस देट से वह आपको विडियो के एंड में मिल जाएंगे और मैं हल रोज आट बजे अपडेट करती हूं विडियो शाम के आट बजे रिलेटेड टू मैनेजमेंट या तो फाइनांशल मैनेजमेंट या एंटी यूजी सी नेट से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी के कापटल बजेटिंग अपसलूटली कया होता है छोटा है एक है नुब वी आल्सोच इसकेड बाउट बजेटिंग और आपने इसके पहले के विडियोत नेगे देखे तो इस वीडियों के एंड में इसका पूरा प्लेगत प्लेटियो खुरार सेस्थ आपको बजेटियो लिस्ट आ जाएगा आप आराम से इसका पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हैं ठीक है सो लेट स्टार्ट विद प्रोसेस सबसे पहले प्रोसेस में हमारे पास बहुत सारे स्टेप्स हैं कापिटल बजेटिंग क्या होता है थोड़ा सा मैं आपको रीकाब देती हो कापिटल बजेटिंग का मतलब जो भी कापिटल हमने इखटा किया है फ्रम फाइनसिंग डिसिजन अब हम उसे इन्वेस्ट करने वाले हैं कहां पर अलग-अलग एसेट्स में, प्रिजेक्स में, इन्वेस्टमेंट्स में या यू कैन से बिल्निंग में या मशीनरी में, प्लाइन मशीनरी में, एक्सेट्रा तो उसका प्रोसेस क्या होना चाहिए, यह यहाँ पर मैं एक्स्प्लें करने वाले हूँ या वो पर्टिक्लिव प्रजेक्स जॉब परचेस करने वाले हैं, यो परटिकलिव प्रजेक्ट जो आप परचेस करने वाले हैं, या वो particular investment opportunity जिसमें आप पैसे डालने वाले है उसका presentation कि वो आपको कितना पैसा देगा वो आपको return कब देना start करेगा वो आपके लिए कितना effective रहेगा etc. उसके बाद आप उसका screening करोगे यह simple वैसा यह जैसे सबोज आपको refrigerator लेना है और आपके हाथ में है 15,000 रुपीज अब क सबसे पहले देखोगे कि market में कितने proposals available है वो refrigerator के लिए यह refrigerator आप अपने घर के लिए यूज के लिए भी ले सकते हैं या business यूज के लिए भी ले सकते हैं ठीक है अगर आप specifically refrigerator ले रहे हैं for business purposes जैसे suppose आपकी ice cream बनाने की factory है या ice cream बनाने की company है तो of course आपको refrigerator चाहिए ही होग ठीक है तो आप जो भी refrigerator purchase करने वाले है उसके अलग-अलग proposals देखेंगे उनके presentations देखेंगे देखेंगे वो refrigerator कितनी capacity का है उसका depreciation cost क्या आता है उसकी shelf life क्या है उसका scrap value क्या है सब कुछ फिर आप screen करोगे उन proposals को screen मतलब छाटोगे हो सकता है आपको एक refrigerator का color ना पसंद आया हो एक refrigerator आपका you can say काम नहीं मतलब जितना आपको you can say speed वाला चाहिए या आपको जिस level का चाहिए उस level का ना हो right something like that fine तो आप उसको screen करोगे अपनी need के सापसे हो सकता है refrigerator size में छोटा हो right so उसे सापसे you exactly screen out कि आपको किस type का refrigerator चाहिए आप उसी को आगे consider करोगे right हो सकता है आ छाटने के दौरान आपको पता चला इन दस में से only four refrigerator आपके काम के हो सकते है right then economic evaluation of proposals अब ultimately हर proposal का आप economic evaluation करेंगे what do you mean by economic evaluation here आप exactly देख रहे हो कि उससे आपको return कितना मिलना चालू होगा कब मिलना चालू होगा क्या वो आपके लिए economically beneficial है beneficial है तो कितना beneficial है right और आप उस economic evaluation को compare करोगे दूसरे के साथ तो जैसे screening में आपके चार refrigerator आए थे right अब आप चारो को अलग अलग individually compare करोगे on various layers right on basis of its cost, on basis of its function, on basis of its economic returns etc उसके बाद ultimately आप एक project select करोगे मतलब एक refrigerator finally select करोगे final decision ले लिए अपने project का ठीक है अब capital budgeting का formulation करोगे right आप formulate करोगे कितना capital मुझे इसमें invest करना है right ऐसे किस तरह के capital budgeting होते हैं यह अपन आगे देखेंगे authorization of capital budgeting yes आपको authorize करवाना पड़ेगा financial manager say that yes he has given the authorization to buy that particular thing right फिर आप project को execute करोगे यह तो normal refrigerator की बात होई अगर कोई ऐसा asset होदा जिसको आके assemble करवाना पड़े right यह उसको you can say install करवाना पड़े तो आपको उसको execute करना पड़ेगा बाकाइदा trial run चलाना पड़ेगा यह देखने के लिए कि वो machinery properly काम कर रही है या नहीं and the last is feedback right फिर ultimately आप देख सकते हों कि वो product लेके आपका decision कितना सही था क्या आपने सही काम किया हो product लेके या गलत किया whatever it is right so this is the whole process or steps of capital budgeting which is very very simple right कल कल चो वीडियो अपलोड होगा it is related to that कि capital budgeting क्या होता है और उसके अलग-अलग प्रकार right इसके बाद हम लोग practical पे चले जाएंगे हम capital budgeting के various questions solve करना शुरू कर देंगे right so I hope आपको यह वीडियो समझ में आओ यह बहुत short वीडियो था जिसमें मैंने clearly explain किया what is the process or the steps of capital budgeting right और अगर आपने इसके पहले के वीडियो नहीं देखें I highly recommend you guys कि आप पूरा लिस्ट देखें ठीक है जिससे आपको पता चलेगा financial management के basics के FM क्या होता है ठीक है फिर FM के objectives FM के functions और फिर हमने क्या था sorry financing decision financing decision में हमने complete क्या था cost of capital including the numericals so please watch this particular playlist and watch two of my channels study vlog and boss lady for awesome new content right so take good care of yourself study hard and bye bye